हेलो फ्रेंड्स, मैं satish ranjan आप सबका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के video में हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसके बारे में हम लोग जानते तो हैं लेकिन उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाते। दोस्तों, जो आज का हमारा टॉपिक है वो है factory, company और industry. इनमें अंतर क्या होता है, ये कैसे इसको समझेंगे हम लोग कि ये factory है, इसको company बोलते हैं, इसको industry बोलते हैं। तो दोस्तों, इसी टॉपिक के ऊपर मैंने ये video बनाई है, तो इसको ध्यान से देखना आप लोग, ध्यान से समझना आप लोग, क्योंकि तभी आप लोग समझ पाएंगे कि किसको हम लोग factory बोलते हैं, किसको company बोलते हैं, किसको industry बोलते हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं।
Like a Hellcat.
दोस्तों, पहले हम लोग बात करेंगे factory के बारे में, फिर company के बारे में, फिर industry के बारे में, जिससे हमें समझने में आसानी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं factory से। दोस्तों, factory को हम लोग Manufacturing प्लांट भी बोलते हैं। Manufacturing प्लांट मतलब जहाँ पे पार्ट्स या गुड्स मैन्युफैक्चर होते हैं। इसमें बिल्डिंग और मशीनरी दोनों शामिल होते हैं। factory एक बिल्डिंग और बिल्डिंगों का समूह होता है जहाँ पर गुड्स को मैन्युफैक्चर किया जाता है मशीनों के द्वारा। factory एक ऐसी जगह है जहाँ पर वर्कर गुड्स को मैन्युफैक्चर करते हैं या मशीन प्रोडक्ट के प्रोसेसिंग का काम करती है, वो भी किसी एक बिल्डिंग के अंदर, उसको हम लोग factory बोलते हैं। factory मतलब एक बिल्डिंग हो गई जहाँ पे मशीनों के थ्रू काम होता है। जैसे आप कोई भी प्लांट देखते होंगे, प्लांट के अंदर मशीनें होती हैं, मशीनों के अंदर काम किया जाता है मशीन वर्कर के द्वारा, तो वो factory होती है। factory, उसको हम लोग factory बोलते हैं। factory ऐसी जगह है जहाँ पर गुड्स का एक्चुअल मैन्युफैक्चर किया जाता है। यह वही जगह होता है जहाँ पर गुड्स को बनाया जाता है। एक छोटी सी सुई से लेकर के एरोप्लेन, ट्रेन तक बनाया जाता है, उसको हम लोग factory बोलते हैं। company एक स्वतंत्र संस्था है जिसमें आप पूरी आज़ादी से किसी भी व्यवसाय को कर सकते हैं। किसी भी company को कानून के द्वारा ही स्थापित किया जाता है, उसको चलाया जाता है और उसको बंद भी किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल से समझते हैं हम लोग, कोको कोला हो गया, पेप्सी हो गई, मैकडोनाल्ड हो गई, नाइक हो गया, रिबॉक हो गया, होंडा, मारुति, मर्सिडीज, ऑडी, ये सारे company है, company जिसको हम लोग company बोलते हैं। दोस्तों, जितने भी बड़े बड़े ब्रांड हैं ये सारे company होते हैं। company के अंदर आते हैं ये। होंडा, मारुति जो भी है ये एक company है। दोस्तों, अब हम लोग बात करते हैं industry के बारे में। Industry क्या होता है? दोस्तों, industry होता है वो company को कवर करता है। company जैसे Industry होता है company या कंपनियों के समूह को industry बोलते हैं। Industry किसी भी सेक्टर में हो सकता है। Industry एक ग्रुप ऑफ company होती है या लार्ज ग्रुप ऑफ company होती है जिसमें सिमिलर प्रोडक्ट को बनाया जाता है, जो एक साथ सिमिलर बिजनेस को करते हैं उनको industry बोला जाता है। जैसे हम लोग एग्जांपल से समझेंगे, जैसे फूड industry है, फूड industry के अंदर मैकडोनाल्ड आता है जो कि फूड बनाने वाली company है। जैसे आप लोग कोका कोला, पेप्सी बोलते हैं, ये company है, लेकिन ये बिवर्ज industry के अंदर आती है। बिवर्ज मतलब पेय पदार्थ बनाने वाली industry के अंदर आती है। अब जैसे आप लोग शू लेते हैं, शूज लेते हैं, रिबॉक लेते हैं, रिबॉक का नाइक का लेते हैं, तो ये company है, लेकिन ये फुटवियर industry के अंदर आती है। अभी भी नहीं समझ में आया? चलिए मैं आप लोगों को एक और एग्जांपल देता हूँ जिससे आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा। हम लोग बात करते हैं, मैंने बात कही कि होंडा, मारुति, मर्सिडीज, ऑडी ये company है, लेकिन ये जितने भी ब्रांड हैं कारों के, ये सारे ऑटोमोबाइल industry के अंदर आते हैं। ये होता है factory, industry और company में डिफरेंस। दोस्तों मैं एक सिंपल तरीके से आप लोगों को समझाता हूँ। factory होता है एक बिल्डिंग, बिल्डिंग के अंदर मशीनरीज लगी रहती हैं, मशीनरीज पे वर्कर काम करते हैं और किसी भी प्रोडक्ट को बनाते हैं, तो वो factory हो गई। कोई भी बिल्डिंग ले लो आप, वो एक factory होती है जिसमें मशीनों के थ्रू काम किया जाता है, उस बिल्डिंग को हम लोग factory बोलेंगे। अब company की बात करते हैं। जो फैक्ट्रियां हैं वो किसी न किसी company के अंदर काम करती हैं, वो किसी न किसी company का प्रोडक्ट बनाती है। तो इसलिए जो company होती है वो बहुत सारी, उसके अंदर बहुत सारी फैक्ट्रियां आती हैं। तो इस हिसाब से ये हो गया company. अब industry हो गई, जितने भी company हैं जो कि एक जैसे प्रोडक्ट बनाती है तो वो एक industry के अंदर आती है। जैसे आप लोग को बताया मैंने एग्जांपल में पहले ही बता दिया, नाइक, रिबॉक, ये सारे हो गए company. और ये फुटवेयर industry के अंदर आते हैं क्योंकि ये सारे चप्पल, जूते ये सब बनाते हैं, इसलिए फुटवेयर industry के अंदर आते हैं। तो मुझे आशा है दोस्तों आप लोगों को ये जो भी चीज़ें मैंने बताई वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको कहीं भी डाउट है तो मुझे कमेंट करके बताएं। अगर आप लोगों को ये video अच्छी लगी हो तो इसको like करें, share करें और हमारे चैनल को Subscribe करें। Thank you.